हेलो दोस्तों, तो आज हम जानेंगे कि bioflack fish farming क्या होता है। bioflack fish farming के बारे में आज पूरा डिटेल में जानेंगे कि कैसे आप bioflack fish farming कर सकते हैं और इसमें क्या लागत आती है और कितने बेनिफिट होता है। अगर आप भी bioflack fish farming के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, bioflack जो है वो इजराइल का टेक्निक है और हमारे इंडिया में कुछ ही साल पहले आया है, जो कि bioflack तालाब के मुकाबले काफ़ी अच्छा माना जाता है, क्योंकि आप तालाब में जितना मछली पालन करते हैं उससे बहुत ही कम जगहों में आप उससे भी ज़्यादा मछलियों का उत्पादन कर सकते हैं। जहां तालाब में आपको ढेरी जगह का उपयोग करना पड़ता है, वहीं आप bioflack में बिना गड्ढा कटवाए कम से कम जगह में ज़्यादा मछलियों का उत्पादन कर सकते हैं। जो कि आज इंडिया में कई ऐसे फार्मर हैं जो bioflack टैंक बैठा करके और लाखों रुपया अर्न कर रहे हैं। जहां तालाब में आपको एक बार मछली डाल देने के बाद सीजन का वेट करना पड़ता था कि पानी कब कम हो और कब हम मछली मारें, लेकिन इसमें बिल्कुल ऐसा नहीं होता है। जैसे हम धान और गेहूं या अन्य फसलों की खेती टाइम टू टाइम करते हैं, उसी तरह bioflack में भी एक टाइम होता है। हम जब भी मछली डालते हैं तो उसका भी एक टाइम होता है कि हमें छः महीने या सात महीने तक हार्वेस्टिंग कर लेनी है, जिससे किसानों की आमदनी जो होती है वो टाइम से टाइम मिल जाती है और इसमें अच्छा ग्रोथ भी होता है। जानते हैं कि bioflack टैंक बैठाने में कितना खर्चा आता है, तो आपको एक bioflack टैंक बैठाने में 25 से तीस हज़ार रुपये तक का खर्चा आता है। आप एक टैंक में कोई भी मछली पाल सकते हो। इसमें पाले जाने वाली ज़्यादा मछली जो होती है वो पंगास, रूपचंदा, देसी मांगुर और छोटी मछलियों में देखा जाए तो आपका टेंगड़ा, सिंगी, जो कि काफ़ी हाई रेटेड होती है। इसमें आप कोई भी मछली पालन करके और अच्छा सेलिंग कर सकते हैं। इसमें आपको तो पता ही होगा कि मछलियों को सेल करने में कोई दिक्कत नहीं होता है, क्योंकि इसकी डिमांडेड बहुत ज़्यादा होती है और सप्लाई बहुत ही कम, क्योंकि ये बिजनेस जो होता है कभी भी मंदा नहीं चलने वाला। आप इसकी जितनी उत्पादन कर सकते हो उससे कई गुना ज़्यादा ये सेल हो जाएगा। अगर आप भी ये करना चाहें तो ये बिजनेस के रूप में बहुत ही अच्छा उपाय है। आपको इसकी पहले ट्रेनिंग ले लेनी चाहिए ताकि आपको जानकारी मिले तभी आप करो, क्योंकि इसमें bioflack टैंक में इनकम तो है लेकिन रिस्क भी है। आपको 24 घंटे इलेक्ट्रिसिटी का ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि इसमें बिजली के द्वारा ही ऑक्सीजन दी जाती है। अगर एक या दो घंटे के लिए भी, भी बिजली की व्यवस्था ना हो तो आपकी मछलियाँ मर सकती है।
तालाब में आपका एक बेनिफिट हो, होता है जो कि आपके पास अगर इलेक्ट्रिसिटी की व्यवस्था ना भी हो तो कोई बात नहीं, क्योंकि इसमें आपको ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि उसमें नेचुरल ऑक्सीजन ही मछलियाँ ले पाती हैं, क्योंकि वो खुले एरिया में होता है। वही आपका bioflack जो होता है वो पूरी तरह से कवर होता है, क्योंकि इसमें दूसरा कीड़ा मकोड़ा ना जा पाए, क्योंकि इसके जाने से आपके bioflack को ही नुकसान है। इसीलिए हमें इसे बिजली के द्वारा ऑक्सीजन दिया जाता है, बाकी और कोई बात इसमें नहीं होती है। इसमें आप तालाब से ज़्यादा मछली उत्पादन कर सकते हो, टाइम टू टाइम उत्पादन कर सकते हो और जब चाहे तब उत्पादन कर सकते हो आप। आपकी इसकी पानी को कम करना है तो आपका एक सेंटर पाइप लगा होता है, उसके द्वारा आप पानी खोल दो, पानी आपके खेतों में चला जाएगा, आप मछली को हार्वेस्टिंग कर सकते हो। लेकिन तालाब में आपका दिक्कत पड़ जाता है, जब तक पानी कम नहीं होगा तब तक आप जाल के द्वारा मछली को मार नहीं सकते। अब बात कर लेते हैं कि आप एक टैंक में कितनी मछलियों का पालन कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये आप पे निर्भर करता है कि आप एक टैंक से कितनी मछली निकालना चाहते हैं, यानी आप वेट में कितना मछली निकालना चाहते हैं। अगर आप 4000 डायामीटर के एक टैंक में ज़्यादा मछली, जैसे वेट में ज़्यादा मछली उत्पादन करना चाहते हैं तो आप कम मछली डालें और ज़्यादा टाइम तक उन्हें रखें, या आप वेट में कम मछली यानी छोटे स्तर पे ही निकाल कर सेल करना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा मछली और कम समय में निकालना पड़ेगा। दोस्तों, हमारा ये राय रहेगा कि आप जब भी टैंक बनवाएं ज़्यादा करके बड़ा ही बनवाएं, कम से कम तो आपको चार डायामीटर का रखना चाहिए, नहीं तो उससे आप ज़्यादा ही रखें, क्योंकि बड़े टैंक से आपका ये बेनिफिट होता है, जितना बड़ा टैंक आपका रहेगा उतना ज़्यादा ही मछली ग्रोथ करती है, क्योंकि जितना बड़ा टैंक में मछली ज़्यादा ग्रोथ करती है और छोटी टैंक में कुछ थोड़ा कम हो जाता है, क्योंकि मछलियों को घूमने के लिए जगह नहीं मिल पाता है, इसलिए थोड़ा कम ग्रो कर पाती है मछली। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसा लगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी और नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।